सही।
जब आप डायलॉग ही नहीं करेंगे, बात ही नहीं करेंगे और विदाउट एनी रीजन अभी तक उन्होंने थ्रेट लेवल नहीं बताया क्या था। ये तो वेग सी बात करके आप तो इस तरह तो फिर दुनिया में कोई काम नहीं चलेगा, ना इंडिविजुअल लेवल पे चल सकता है।
ऐसा ही है।
आप इधर घर से मूव करते हो, आप कहीं रास्ते में कैब लेते हो ट्रस्ट लेवल, तो कंट्री लेवल के ऊपर भी ऐसे ही होता है कि आपकी टोटल आपकी जो डीलिंग होती है वो ओबियसली ट्रस्ट पे चल रही होती है।
हम्म।
और प्लस आप जो रैशनल चीज़ें हैं जो आप फोर्स ही कर रहे होते हो, आपने डेलीगेशन आया, उन्होंने सिक्योरिटी मेजर देखे, हेड ऑफ स्टेट का आपको दिया गया, चार दिन चार दिन वो कंटिन्यूसली ग्राउंड में जाकर प्रैक्टिस करते रहे।
ऐसे ही है। हम्म। और उनके खुद बल्कि सिक्योरिटी टीम आई थी सारा कुछ देखने के लिए।
तो जब चार दिन आपको सिक्योरिटी प्रोवाइड की गई थी तो क्या आपको पांचवें दिन मैच वाले दिन प्रोवाइड नहीं करनी थी?
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
इवन दो जब इन्होंने जाने से खेलने से इनकार किया तो पाकिस्तानी गवर्नमेंट ने और पीसीबी ने इनको कहा कि हम स्पेक्टेटर्स के बगैर मैच करवा देते हैं, आप ये कहते हैं तो हम टोटल का रूट जो है उससे बियॉन्ड भी चेंज करने के अलावा हम उसके साइड की तमाम जितना डिस्टेंट के इलाके हैं उसको भी बंद कर देते हैं।
हम्म। चेंज कर देते हैं। हम्म। उसको बंद कर देते हैं। हाँ उसको भी बंद कर देते हैं, बिल्कुल।
अब जब आपकी उस रूट को भी कोई टच नहीं कर सकता तो फिर आपको स्केयर एलिमेंट का तो एक परसेंट डाउट नहीं बचता। तो ये सारा लेम एक्सक्यूज था और ये जो पॉलिटिकल गेम है ये मोस्ट लाइकली वही है।
हम्म। वो ज़्यादा मतलब वो ज़्यादा स्ट्रांग है यहाँ पे।
जी
अच्छा आईसीसी की हम बात करें यहाँ पाकिस्तान कह रहे हैं हम आईसीसी में जाएंगे। हमने कुछ अरसे में देखा है कि इंडिया का आईसीसी पे बहुत ज़्यादा असर है, बल्कि ये कहना भी गलत नहीं होगा कि आईसीसी इंडिया के हाथों में ही है।
जी जी।
तो अब ऐसी सिचुएशन में जबकि इंडिया भी पाकिस्तान में जो खेल है वो ख़त्म करने के दर पे है और अब इन ये मुल्क भी मैदान में आ गए हैं, पाकिस्तान किस तरह आईसीसी में अपने मौक़िफ़ को पेश करेगा?
देखिए, बिल्कुल ठीक कहा आपने, आईसीसी को काफ़ी हद तक गवर्न जो है वो इंडियन बोर्ड कर रहा है क्योंकि फाइनेंशियली बहुत स्ट्रॉन्ग है।
बिल्कुल। हाँ जी।
और जो बिग थ्री आया था भारत, ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड का भी, इन्होंने अपनी डोमिनेंस शो की और सुप्रीमेसी इन्होंने दिखाई दुनिया को।
हम्म। हम्म।
वो तो पाकिस्तान और कुछ कंट्री ने जोर लगा के उसको ख़त्म तो कर दिया, लेकिन अभी भी हमें देख रहा है कि उनकी जो इंक्लाइंड है आईसीसी का होता है वो हमेशा इन्हीं कंट्रीज़ की तरफ होता है। चाहे वो आप इंडिविजुअल लेवल पे प्लेयर्स की हद तक देख लें, किसी को बैन करते हैं तो पाकिस्तानी प्लेयर है, कोई और मसला आता है तो हमेशा पाकिस्तान की टीम को सफ़र करना पड़ता है।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो मुझे इसलिए कोई ज़्यादा उम्मीद नहीं है आईसीसी से, इसीलिए मैं बात कर रहा हूँ कि आप आपने हरारकी तो फॉलो करनी है ना जी।
हम्म।
आपका जो पहला फोरम है वो तो ओबियसली आपको आईसीसी के पास जाना है, बट अगर आईसीसी आपको रिलीफ नहीं देता तो आपको इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में जाना चाहिए।
तो क्या अब तो क्या पाकिस्तान अब जैसे कि इंग्लैंड ने भी इनकार कर दिया, न्यूजीलैंड ने भी इनकार कर दिया, क्या पाकिस्तान इस सिचुएशन में है कि इन मुल्कों के साथ खेलने से इनकार कर दे कि अब हम नहीं खेलेंगे इनके साथ?
बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, इसमें दो चीज़ें करनी चाहिए। देखें आप क्या कर सकते हैं, जिस तरह मैंने कहा कि आपको इन रिटर्न डिमांड करना है, आपको डैमेजेस क्लेम करने हैं। तीसरा आपको ये बात करनी है अब उन कंट्रीज़ के साथ कि हम आपके कंट्री में आके आप नहीं खेलेंगे, ठीक है।
सही।
पाकिस्तान मैंने जैसे कहा आपको कोई भी राइट ऑफ नहीं कर सकता, बहुत बड़ी टीम है हमारी, तो आप उनसे डिमांड करें कि भाई अगर आप हमारे कंट्री में आके जो बायलैटरल सीरीज़ नहीं खेल रहे तो हम आपके कंट्रीज में आके बायलैटरल सीरीज़ नहीं खेलेंगे।
हम्म हम्म। सही है, बिल्कुल
आप भी हमसे अगर न्यूट्रल वेन्यू पे खेलेंगे तो हम आपकी जो डोमेस्टिक सीरीज़ है वो भी हम न्यूट्रल वेन्यू पे खेलेंगे।
सही।
आप इस तरह के एक शटअप कॉल दें, एक स्ट्रॉन्ग मैसेज दें देखें इंशाल्लाह चीज़ें बेहतर होंगी। अगर आप वही टिमिड अप्रोच के साथ डरे हुए स्केर्ड अप्रोच के साथ मूव करेंगे तो मेरा नहीं ख्याल आपको कुछ गेन करने वाले हैं।
अच्छा, अब हम यही बात कर रहे हैं कि मतलब इस वक्त पीसीबी को भी काफ़ी स्ट्रांग अपना रवैया रखना पड़ेगा।
जी।
गवर्नमेंट का इसमें क्या किरदार होगा?
देखिए दो दोनों का बड़ा इसमें इंपॉर्टेंट रोल है। पहले मैं पीसीबी की बात कर लेता हूँ। पीसीबी के लोगों की मुझे कुछ स्लैकनेस नज़र आई। अगर थोड़ा सा मैं पीछे लेके जाऊँ तो आपको याद आ रहा होगा कि जब हमारा पीएसएल हो रहा था, जो सेकंड लेग होनी थी पीएसएल की यूएई के अंदर, पूरे टेन डेज आपको डेली टीवी पे न्यूज़ मिलती थी, पीएसएल होने जा रहा है, कैंसिल जा रहा है, कैंसिल हो रहा है जी, पोस्टपोन हो रहा है, कैंसिल हो गया है, प्लेयर्स को वीज़े नहीं मिले, अच्छा वापस बिठा दिया, कहीं लाहौर रह गए, कुछ गए जा ही नहीं सके।
जी जी बिल्कुल। हम्म। हम्म। कैंसर है, ऐसे ही ऐसे ही है। हम्म।
<clears throat> तो इनकी भी जो लैकनेस है वो तो बड़ी स्ट्रॉन्ग नज़र आई। अच्छा, इसमें एक रोल मुझे नज़र आया एहसान मानी का, जो कि हमें बड़ा एक साइलेंट रोल प्ले कर रहे थे और जो हमें किसी को नज़र नहीं आता, हम कहते थे वो तो कुछ करता ही नहीं है।
हम्म। हाँ। हम्म।
आज मैं कल भी एक टीवी चैनल पे बात कर रहा था कि अब आपको पता चला कि उस बंदे की कुछ वैल्यू थी। वो आईसीसी के चेयरमैन भी रहे और वो पाकिस्तान के अगर चेयरमैन, एक ही मुझे उनका रोल अच्छा नज़र आया।
हाँ।
देखिए, जिसकी अच्छी चीज़ों से एक्नॉलेज करना चाहिए उनकी।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
देखिए, आपका जो बड़ा नाम होता है ना, बड़ा बंदा, ये जो पीसीबी के चेयरमैन की सीट है, मेरा वैसे पर्सनली मानना है ये इसमें क्रिकेटर की ज़रूरत नहीं है, ये it's more administration job.
ऐसे ही है।
ठीक है, आपका ये इदारा है, ये लाजमी नहीं है कि इस इदारे को गवर्न कोई एक्टर या कोई शोबिस का बंदा करे, हाँ जर्नलिस्ट ही करे, क्योंकि ये एक एडमिनिस्ट्रेशन की जॉब है, उसने एक इदारे को रन करना है।
हम्म। या कोई जर्नलिस्ट ही करे। हम्म।
Same likewise in PCB as well.
ऐसे ही है। hmm.
तो एहसान मानी की जो से थी आपके हेड ऑफ जो दूसरे कंट्री के जो थे पीसीबी के, दूसरे जितने भी बोर्ड्स हैं क्रिकेट बोर्ड के कंट्रीज के या आईसीसी के अंदर, वो बड़ी एक वर्थ रखते थे।
हम्म।
उसकी वजह से आपने देखा कि आपकी टीमों ने पाकिस्तान आना शुरू कर दिया था।
हम्म।
जैसे ही एहसान मानी आए, आपके श्रीलंका आई, बांग्लादेश आई, जिम्बाब्वे आई, वेस्ट इंडीज आई, साउथ अफ्रीका आई, और इन इनको भी लेके आने वाले जो थे वो एहसान मानी थे।
ऐसे ही है। जी जी। हम्म। हम्म। हम्म।
जैसे ही वो आ, उनका टेन्योर ख़त्म किया गया, आपको डेंट पड़ गई। तो एक तो ये है कि जो उनकी रिप्लेसमेंट में लोग हैं उनको भी स्ट्रांग होना पड़ेगा। वसीम खान अपना क्रेडिट लेते थे एहसान मानी की जगह। ये बड़ी एक क्लियर आप लोगों को बात होनी चाहिए कि वसीम खान हमेशा कहते थे कि मैं टीमों को लेके आ रहा हूँ।
हम्म।
अगर वो लेके आ रहे थे और एहसान मानी का रोल नहीं था तो आपका रोल तो एक मंथ के अंदर एक्सपोज हो गया आप कि उनका रोल था या आपका रोल था।
तो वो बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल।
तो वो तो आपने देख लिया कि उनको फ़ोन किया, ये नहीं कन्विंस कर सके।
हम्म।
तो पीसीबी के लेवल पे आप लोगों आपको right person for right job लगाने पड़ेंगे। अगर आप ये कह लें कि
मतलब आपके ख्याल में रमीज़ राजा अब इस पोस्ट के लिए मतलब सूटेबल नहीं थे क्या?
देखिए रमीज़ राजा के लिए तो कहना अभी बहुत मुश्किल है, अभी बहुत अर्ली है उनका जर्नी, अभी हार्डली टू वीक्स हुए थे, तो इतनी जल्दी टू वीक्स के अंदर आप डिप्लोमेटिक वो माहौल बना नहीं सकते, हम कुछ कह नहीं सकते।
ऐसा ही है।
आगे देखना पड़ेगा, छः मंथ साल के अंदर आप बात कर सकते हैं।
हम्म।
लेकिन एक चीज़ तो बड़ी क्लियर और एविडेंट है कि एहसान मानी का मुझे रोल बड़ा क्लियर नज़र आया कि उनकी एक वर्थ थी, एक वैल्यू थी, उनकी बात को वेटेज दिया जाता था।
हम्म।
जैसे ही वो विड्रॉ किया अपने आप को उन्होंने, हम एक्सपोज हो गए। एक तो वो चीज़ है।
हम्म।
दूसरा गवर्नमेंट लेवल पे यस बिल्कुल होना चाहिए, आपके फॉरेन मिनिस्टर को इसमें आना चाहिए। पीएम ऑब्वियसली क्रिकेटर हैं, वो ऑलरेडी इसमें जंप इन कर चुके हैं, बट आपके स्टांस बड़े क्लियर होने चाहिए।
हम्म।
आपकी बॉडी लैंग्वेज बड़ी इसमें इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है कि आप बात करें तो आप थोड़े सिक्योर ना हो कि अच्छा ये ना हो कि हमसे खेलना ना छोड़ दे, ये ना हो कि हमें ये कॉन्ट्रैक्ट ना मिले।
अच्छा, यही बात है, यही बात है ना एक्चुअली कि अब न्यूजीलैंड और इंग्लैंड जो है वो स्ट्रॉन्ग टीम्स हैं, क्योंकि ये कहा जाता है कि इस रीजन में क्रिकेट को लाने वाला ही इंग्लैंड है, ठीक है।
जी।
अब अगर हम इन टीम से इनकार करते हैं खेलने से, इससे फाइनेंशियली हमें तो असर पड़ेगा ही पड़ेगा, लेकिन अगर हम मॉरली देखें या हम देखें कि इससे हमारी से कितनी स्ट्रांग होगी, वो चीज़ भी तो देखनी है ना कि हम अगर इनकार करें नहीं हमने नहीं खेलना, हम अगर भारत के साथ नहीं खेल रहे वो हमारा रिवायती हरीफ है, इनको अगर हम रिवायती हरीफ समझते हैं तो हम कहाँ पर खड़े होते हैं फिर?
देखिए, मैं वही कह रहा हूँ कि आपने उनको भी फाइनेंशियली हिट डालनी है, आपको तो होगी, आपको तो मिलियन डॉलर का नुकसान हो गया, आप उनको भी डाल देना, हम भी आपकी कंट्री में नहीं आके खेलेंगे तो बिल्कुल पड़ेगा, क्यों नहीं पड़ेगा।
हम्म। नुकसान हो गया, उनको कोई फ़र्क पड़ेगा आपके ख्याल में? हम्म।
भारत या ऑस्ट्रेलिया के अलावा कोई इतना स्ट्रॉन्ग बोर्ड नहीं है जिसके पास इतना पैसा नहीं है, और इवन दो जब इनकी भी सीरीज नहीं होंगी तो इनको भी हिट पड़ेगी।
तो आपको लगता है ऐसा प्रैक्टिकली मुमकिन है कि ऐसा हो सके?
बिल्कुल मुमकिन है, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट मुमकिन है। आप उनको क्लियर स्टांस दें, क्योंकि पाकिस्तान की व्यूअरशिप अभी भी दुनिया में क्रिकेट के अंदर अगर मैं बात करें तो सबसे ज़्यादा है।
हम्म।
आईसीसी की जो चैंपियन ट्रॉफी का फाइनल हुआ था पाकिस्तान और भारत का, उसकी व्यूअरशिप वर्ल्ड कप के जो फीफा वर्ल्ड कप का फाइनल था उससे भी ज़्यादा थी। तो ये तो आप बिल्कुल नहीं पकड़, जैसे शुरू में कहा कि पाकिस्तान की जो वैल्यू है उसको कभी भी राइट ऑफ नहीं कर सकते कि इसकी कोई वैल्यू नहीं है, तो आपको स्टांस बड़ा क्लियर लेना पड़ेगा हर फोरम के ऊपर।
हम्म। अच्छा, हम इंटरनेशनल क्रिकेट को पाकिस्तान में लाने की बात करते हैं। आ, अब आ, हमारे जहनों में शायद कहीं ये है कि जो गोरे आएंगे वो हमारे मुल्क में आएंगे तो शायद वही इंटरनेशनल क्रिकेट है। <laughs> हम अपने जैसे हम बात कर रहे थे, अगर अफ़गानिस्तान की टीम है या बांग्लादेश की टीम है या श्रीलंका की टीम है, हम शायद उनको इतना वो नहीं समझते इंटरनेशनल क्रिकेट पाकिस्तान में आ गई है।
हम्म।
ऐसा है कि नहीं है?
अरे वो आपकी बात ठीक है, क्योंकि समहाउ वो हमारी बेल्ट के लोग हैं ना, और वो उसी तरह के प्रोग्रेसिव वो कंट्रीज़ के अंदर आते हैं, तो वो हम उसको उस तरह शायद वैल्यू नहीं देते।
हम्म।
एक गोरी चमड़ी का तो एक हमारा पुराना एक माइंड सेट है कि हम उसको ज़्यादा वैल्यू देते हैं। इधर आईसीसी को ये देखना है, तमाम बोर्ड्स को भी ये देखना है, वेस्टर्न बोर्ड्स को खासतौर पे, उनके प्लेयर जब हमारा पीएसएल होता है या कोई भी लीग होती है, उसको इंडिविजुअल लेवल पे जब पैसे दिए जाते हैं वो तो आ जाता है हमारे पास, जैसे वो कंबाइन एज ए टीम की बात होती है तो प्रॉब्लम आ जाता है।
ऐसे ही है।
जिस तरह कल बटलर ने भी बयान दिया, माइकल वॉन ने भी बयान दिया कि ये बिल्कुल अनजस्टिस चीज़ है कि अथर्टन ने, माइकल अथर्टन ने बयान दिया कि ये इंग्लैंड ने बहुत बड़ी ज़्यादती की पाकिस्तान के साथ।
हम्म। हम्म।
तो आपको अब इस तरह के स्टेप्स लेने, और ये प्रेसिडेंट है बहुत बड़ा आपके पास कि इंडिविजुअल प्लेयर आ सकता है, इन एज ए टीम नहीं आ सकता, तो ये सब आपको देखने की ज़रूरत है।
हम्म। अच्छा, बहरहाल आपकी बातों से जो मुझे एक कंक्लूजन हम कहते हैं वो यही निकला है कि इस वक्त पीसीबी का स्टांस बहुत स्ट्रांग होना चाहिए, गवर्नमेंट की सपोर्ट तो होनी चाहिए, लेकिन पीसीबी को आईसीसी में भरपूर तरीके से इसके खिलाफ अब जाना चाहिए कि न्यूजीलैंड की टीम या इंग्लैंड की टीम ने जो इनकार किया पाकिस्तान में खेलने के हवाले से, अब हमें भी इनकार करने की ज़रूरत है उनके मुल्क में जाके खेलने से।
जी।
बहुत शुक्रिया इरफान ज़हीर साहब, Programme में आए और बहुत सी आपसे इन्फॉर्मेशन वाली बातें भी सुनने को मिली हैं।
Thank you ji.